हिंदी सिनेमा और पंजाबी फिल्मों में काम करने वाले एक्टर मंगल ढिल्लों जी का निधन हो गया है। खबरों के मुताबिक पिछले कुछ सालों से एक्टर मंगल ढिल्लों कैंसर की बीमारी से जूझ रहे थे। उनका पंजाब के लुधियाना शहर के एक अस्पताल में इलाज चल रहा था, लेकिन पिछले 11 जून 2023 को उनके निधन की खबर सामने आई। रविवार की सुबह एक्टर ने अंतिम सांस ली और उनके निधन की खबर एक्टर यशपाल शर्मा ने दी। चलिए आपको आज बताते हैं मंगल ढिल्लों जी से जुड़ी कुछ बातें। पंजाबी एक्टर मंगल ढिल्लों का जन्म पंजाब के फरीदकोट जिले में एक सिख परिवार में हुआ था। उन्होंने अपनी शुरुआती पढ़ाई सरकारी स्कूलों से की थी। इसके बाद वे अपने पिता के पास उत्तर प्रदेश में शिफ्ट हो गए। फिर उन्होंने अपनी आगे की पढ़ाई लखीमपुर से की। उन्होंने अपने करियर की शुरुआत पंजाबी फिल्मों से किया था। उन्होंने पंजाब यूनिवर्सिटी से अपना ग्रेजुएशन भी किया और एक्टिंग में डिप्लोमा भी साल 1980 में लिए। मंगल ढिल्लों एक एक्टर होने के साथ साथ एक लेखक और फिल्म निर्देशक भी थे। उन्होंने दिल्ली और चंडीगढ़ के रंगमंच पर भी बहुत काम किया और बाद में टीवी सीरियल और फिल्मों के जरिए लोगों के दिलों में जगह बनाई। मंगल ढिल्लों ने अर्चना पूरन सिंह, रेखा, amitabh bachchan, सन्नी देओल जैसे कई बड़े बड़े सितारों के साथ स्क्रीन शेयर किए हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें, मंगल ढिल्लों ने भले ही शुरुआत पंजाबी फिल्मों से की थी, लेकिन Bollywood में उनकी खास पहचान बनी। मंगल ढिल्लों साल उन्नीस सौ चौरानबे में रितु ढिल्लों से शादी की।
बुनियाद और जुनून जैसे लोकप्रिय सीरियल में मंगल ढिल्लों ने बेहतरीन अदाकारी का नमूना पेश किए थे। एन चंद्रा निर्देशित और मिथुन चक्रवर्ती स्टारर फिल्म युगांधर में मुख्य खलनायक गोरा ठाकुर के किरदार में उनके प्रदर्शन को हमेशा याद रखा जाएगा।
उन्होंने खून भरी मांग, जख्मी औरत, दयावान, कहाँ है कानून, नाकाबंदी, दलाल, भ्रष्टाचार, vishwatma, अम्बा, अकेला, जिंदगी एक जुआ, जानशीन और साहिबान समेत कई फीचर फिल्मों में काम किया, जिसमें से कई फिल्में सुपरहिट हुई थी। मंगल ढिल्लों आखिरी बार 2017 में आई फिल्म तूफान सिंह में दर्शकों के सामने नजर आए थे। मंगल ढिल्लों ने सिनेमा की दुनिया में शानदार काम किया, साथ साथ उन्होंने रंगमंच में भी अपना प्रभाव छोड़ के गए। उनकी मौत से सिनेमा जगत में सन्नाटा छा गया है। फैंस और सेलेब्स सभी उन्हें भारी मन और नम आंखों से याद करते हैं। मंगल ढिल्लों तो इस दुनिया में नहीं है, लेकिन उनकी यादें हमेशा फैंस के दिलों में जिंदा रहेगी। Anands Entertainment परिवार के तरफ से उन्हें श्रद्धा और नमन अर्पण किया जाता है।